हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स लिमिटेड के बारे में, जिसकी प्राइस अभी चल रही है फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास और आज के दिन देखो तो एट परसेंट के आसपास की तेज़ी इसके अंदर देखने को मिली है। अगर आप चार्ट के ऊपर देखोगे तो स्टॉक ने यहाँ पे सेवेंटी एट रुपीज़ का हाई बना था, इसी हाई के आसपास से लगातार स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही थी और ये गिरावट जो थी वो फोर्टी फाइव रुपीज़ तक हुई थी। एंड यहाँ पे सपोर्ट लेके स्टॉक में अभी एक अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिल रही है, जो कि अगर आप फ्राइडे के दिन देखा होगा तो फोर परसेंट के आसपास की तेज़ी थी और आज के दिन देखोगे तो यहाँ पे एट परसेंट के आसपास की तेज़ी है। तो लास्ट दो सेशन में काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पे इन्वेस्टर्स काफ़ी परेशान देखने को मिल रहे थे लगातार गिरावट की वजह से। एंड अभी यहाँ पे एक अच्छी खासी रिकवरी है तो इन्वेस्टर्स में एक अच्छी खासा खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है। तो डिटेल एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में कि आगे आने वाले दिनों में ये तेज़ी कंटिन्यूस रहेगी या फिर यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है। तो आईआरबी का डिटेल में एनालिसिस करते हैं। चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपने अब तक हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, बिल्कुल फ्री में आप हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ बिल्कुल ही फ्री में सबसे पहले दी जाती है। तो यहाँ पे फंडामेंटल से शुरुआत करते हैं, इसके बाद टेक्निकल चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल भी देखेंगे। मार्केट कैप देखोगे तो कंपनी का है thirty thousand nine hundred twenty one crore का, करंट प्राइस है फिफ्टी वन का एंड इसने हाई बना था सेवेंटी एट का। एंड इस हाई से अगर गिरावट की बात करें तो अब तक यहाँ पे थर्टी फोर परसेंट की गिरावट पे अभी स्टॉक देखने को मिल रहा है। स्टॉक का पी यहाँ पे फिफ्टी का है और इंडस्ट्री का पी देखोगे तो कितना है ट्वेंटी थ्री का। तो इंडस्ट्री के पी से अभी ज़्यादा पी के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है स्टॉक। एंड बुक वैल्यू देखोगे तो ट्वेंटी थ्री, इंट्रेंसिक वैल्यू है ट्वेंटी एंड ग्राहम नंबर भी देखोगे तो ट्वेंटी थ्री है। तो वैल्यूएशन के हिसाब से देखोगे तो भी यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे एक्सपेंसिव प्राइस नजर आ रहा है। Return capital employ eight point ninety six percent, return of equity है फोर पॉइंट थर्टी एट परसेंट। दोनों परसेंटेज काफ़ी कम देखने को मिल रहे हैं, पर यहाँ पे थ्री ईयर का प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो सेवेंटी टू परसेंट का है, काफ़ी बढ़िया। एंड ईपीएस ग्रोथ देखोगे थ्री ईयर का तो वो भी यहाँ पे फोर्टी फोर परसेंट है, तो ये नंबर भी काफ़ी अच्छे खासे है। और डिविडेंड यील्ड देखोगे तो यहाँ पे पॉइंट फिफ्टी नाइन परसेंट का डिविडेंड यील्ड भी है। और डेट यहाँ पे कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अभी देखोगे तो eighteen thousand eight hundred thirty eight crore का कंपनी के ऊपर डेट है। डेट टू इक्विटी देखो तो कितना है वन पॉइंट थर्टी फाइव का। तो डेट थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा रिस्क देखने को मिल रहा है। तो ये है दोस्तों इसके फंडामेंटल। एंड चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था इसका 44 का एंड इसके बाद यहाँ पे दूसरा जो सपोर्ट था ये वाला जो कि बनता है हमारे यहाँ पे 49 का। तो ये दोनों सपोर्ट यहाँ पे आप देख सकते हो लगातार स्टॉक में गिरावट हो रही थी। यहाँ से बाइंग शुरू होती है 44 से एंड अभी यहाँ पे इसको भी सस्टेन कर चुका है जो ये लेवल है 49 का, तो इसको भी ये अभी सस्टेन कर रहा है। अच्छी खासी ग्रीन कैंडल हमें बनती हुई नजर आ रही है। तो अभी के लिए यहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कौन से देखने को मिलेगा स्टॉक में, वो इसकी बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहला अभी सपोर्ट की बात करें तो 49 का यहाँ पे बड़ा सपोर्ट है एंड इसके नीचे यहाँ पे 44 का सपोर्ट है। और यहाँ से अगर अच्छी खासी बाइंग और भी आती है तो ऊपर की साइड जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है 54 से 55 का।
तो ये हमारा मेजर बड़ा रेजिस्टेंस है। और अभी अगर स्टॉक की बात करें तो ये जो लेवल है 63 का, जो ये लाइन देखने को मिल रही है वो है 200 डेमा के। तो 200 डेमा के नीचे अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो अभी आप ऐसा नहीं सोच सकते कि लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा रिटर्न तुरंत ही आपको मिल जाएगा, क्योंकि ये इसके नीचे 63 के लेवल के नीचे 200 डेमा के नीचे, तो इसका भी ये रेजिस्टेंस लेके यहाँ पे स्टॉक नीचे आ सकता है। तो इसको क्रॉस करके ऊपर की साइड सस्टेन करना बहुत ही ज़रूरी है 63 का लेवल, तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। एंड इसके बाद देखोगे तो ये रेजिस्टेंस पे हमें देखने को मिल रहा है 66 का, एंड इसके बाद यहाँ पे 71 का रेजिस्टेंस, एंड इसके बाद यहाँ पे 78 का जो 52 हाई है वो हमें रेजिस्टेंस की तरह लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो नीचे की साइड दो सपोर्ट है 44, 49, ऊपर की साइड यहाँ पे 54 एंड इसके ऊपर यहाँ पे 63 का ये जो लाइन है 200 डे का मूविंग एवरेज, एंड इसके बाद 66, 6, 71, 78। तो ये ऊपर की साइड रेजिस्टेंस, नीचे की साइड सपोर्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। साथ ही में यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे 30% के आसपास की है। एफ की होल्डिंग देखोगे तो कितनी है 45.99%, डी एस की होल्डिंग 8.10% एंड यहाँ पे पब्लिक के पास है सिर्फ 15.49% की होल्डिंग। तो ज़्यादा से ज़्यादा होल्डिंग जो है वो यहाँ पे एफ I S के पास है एंड एफ I S अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं और डी I S की बात करें तो वो भी अपनी होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज करते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। एंड इस पर के क्वार्टर टू के रिजल्ट देखोगे तो सेल्स यहाँ पे ईयर ऑन ईयर के कंपैरिजन में 9% डाउन देखने को मिला था एंड क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी यहाँ पे एक बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। इबिटा देखोगे तो 5% की इसमें भी गिरावट थी और इसके साथ साथ देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी एक बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। नेट प्रॉफिट यहाँ पे फोर परसेंट का जंप था, पर यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो उसमें भी गिरावट देखने को मिलता है और ईपीएस देखोगे तो सिक्स परसेंट की यहाँ पे जंप देखने को मिली थी। तो यहाँ पर रिजल्ट देखोगे तो उतने खास अच्छे रहे नहीं थे। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने फंडामेंटल टेक्निकल चार्ट के ऊपर इंपॉर्टेंट लेवल सब कुछ यहाँ पे देख लिया है। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.